Hello everyone, welcome you all to the NET Pharma. So हमारी अब थर्ड वीडियो आ गई है that is pre formulation studies in industrial pharmacy. इसके अंदर अब हम जो मेजर एरियाज कवर करेंगे वो होंगे प्री फॉर्मुलेशन रिसर्च की, जैसे organoleptic characters, bulk character. Mainly हम अब बात करेंगे बल्क कैरेक्टर्स के बारे में, जैसे कि क्रिस्टलानिटी और पॉलीमॉर्फिज्म। इसी वीडियो में हम अब दोनों टॉपिक्स के बारे में बात करेंगे। नेक्स्ट वीडियो में हम अब फर्दर टॉपिक्स के बारे में बात करेंगे of pre formulation study. Organoleptic का मतलब होता है, इसको अगर आप दो पार्ट्स में डिवाइड कर दो तो ऑर्गेनो और लेप्टिक, यानी कि ऑर्गेनो मीन्स सेंसरी ऑर्गन्स और लेप्टिक मीन्स लवर। तो इसका मतलब हो गया वो प्रॉपर्टीज जिसको हम सेंसरी ऑर्गन्स के थ्रू आइडेंटिफाई करते हैं उनको हम बोलते हैं Organoleptic properties, जैसे कि स्मेल हो गया, ऑर्डर, कलर, टेस्ट। तो Organoleptic characterization क्या होती है, जिसमें हम कलर, ऑर्डर, टेस्ट या स्मेल के द्वारा हम किसी भी ड्रग की कैरेक्टराइजेशन करते हैं। जिसमें फर्दर अगर हम बल्क कैरेक्टराइजेशन देखें तो वो दो पार्ट्स में डिवाइड है, क्रिस्टलाइनिटी और पॉलीमॉर्फिज्म। अब अगर हम देखते हैं इसमें तो दो वर्ड्स हमने समझ लिए, that is crystalline और अमोर्फस, जो हम पहले से ही बचपन से पढ़ते आ रहे हैं। क्रिस्टलाइन क्या होते हैं, वो सब्सटेंसेस जिसके अंदर जो पार्टिकल्स होते हैं या कंपाउंड होते हैं वो कैसे होते हैं, पूरे सेम तरीके के होते हैं। अमॉर्फस में क्या होता है, रैंडमली ये सब डिस्ट्रीब्यूट हुए होते हैं। तो क्रिस्टलाइन क्या हो गए, एक तरह से एटम्स या मॉलिक्यूल्स जो उसमें सेम तरीके से अरेंज्ड होते हैं, सारे एक जैसे अरेंज्ड होते हैं। और अमॉर्फस क्या होते हैं, रैंडमली अरेंज्ड। तो बल्क कैरेक्टराइजेशन में हम अमॉर्फस ड्रग्स को क्या बोल सकते हैं कि जिसके भी एटम्स और मॉलिक्यूल्स रैंडमली अरेंज्ड हो वो होते हैं आपके अमॉर्फस सब्सटेंसेस। अब एडवांटेजेस क्या क्या हैं कि अमॉर्फस सब्सटेंसेस के बीच में वॉइड स्पेस ज़्यादा होती है, इसीलिए उनकी हाई सॉल्युबिलिटी होती है और हायर डिसोल्यूशन रेट होता है, यानी ये बहुत जल्दी घुल जाते हैं और बहुत ही जल्दी डिजॉल्व हो जाते हैं। लेकिन अगर हम बात करें स्टेबिलिटी की तो ये ज़्यादा स्टेबल नहीं होते because of the void space. ऐसे ही अगर हम क्रिस्टलाइन सब्सटेंसेस की बात करें तो क्योंकि वो क्रिस्टल्स होते हैं, यानी एक तरह से आपको क्रिस्टलाइन समझ में आएगा कि हम जब किसी भी मॉलिक्यूल की शेप की बात कर रहे हों। तो चलिए मान के चलते हैं कि सपोज इन केस अगर हमारे पास एक पूरे सब्सटेंस के अंदर सारे जो हैं वो ट्रायंगल ट्रायंगल शेप के क्रिस्टलाइन सब्सटेंसेस हैं या अंदर जो एटम्स हैं वो ट्रायंगल ट्रायंगल हैं, तो सारे सेम हैं, तो उसकी वजह से क्या होता है कि ये पर्टिकुलर जो कंपाउंड बनेगा वो बहुत स्टेबल बनेगा। क्यों स्टेबल बनेगा? क्योंकि उसके जितने भी पार्टिकल्स हैं वो सारे कैसे हैं, एक तरीके से रिपीटिंग अरेंजमेंट है उनकी या फिर एक जैसे हैं। तो क्रिस्टलाइन ड्रग्स को अगर हम समझें तो उसमें क्या होगा कि रिपीटिंग अरेंजमेंट्स ऑफ एटम्स और मॉलिक्यूल्स, तो इसी वजह से क्योंकि इनके सारे के सारे मॉलिक्यूल्स जो हैं वो एक जैसे हैं, एक जैसी शेप के हैं, इसीलिए इसका क्या होता है, स्टेबिलिटी बहुत ज़्यादा होती है। तो चलिए अब अब पढ़ लेते हैं कि पॉलीमॉर्फिज्म क्या होता है। तो पॉलीमॉर्फिज्म पढ़ने से पहले चलो सबसे पहले हम पढ़ लेते हैं कि क्रिस्टल को हमने कितने पार्ट्स में डिवाइड किया है, थोड़ा बेसिक नॉलेज ले लेते हैं। क्रिस्टल जो होता है, क्रिस्टल को हम दो पार्ट्स में डिवाइड करते हैं, एक होता है सी हैबिट और एक होता है सी इंटरनल स्ट्रक्चर।
क्रिस्टल्स को, इसको हम बेसिक नॉलेज के लिए पढ़ रहे हैं कि क्रिस्टल को हम दो पार्ट्स में डिवाइड कर रहे हैं, क्रिस्टल हैबिट या कह लो सी हैबिट और सी इंटरनल स्ट्रक्चर। अब सी हैबिट और सी इंटरनल स्ट्रक्चर को आप कैसे समझ सकते हो? आप यहाँ पे डायग्राम देख रहे हो, रेड और येलो कलर में मैंने इसको डिवाइड कर दिया है। तो जो रेड कलर का पोर्शन आप देख रहे हो वो होगा आपका सी हैबिट, और जो अंदर येलो कलर का पोर्शन दिया हुआ है वो है आपका सी इंटरनल स्ट्रक्चर। सो यानी कि जो बाहर का सी हैबिट है वो किस पे डिपेंड करेगा? इंटरनल स्ट्रक्चर पे। कैसे? यानी कि अंदर का जो ये इंटरनल स्ट्रक्चर है वो किस शेप का है उसी के द्वारा ये, ये डिसाइड होगा कि बाहर की शेप कैसी बनेगी। अगर अंदर के जो स्ट्रक्चर्स हैं, जो अंदर का इंटरनल स्ट्रक्चर है वो आड़ा टेढ़ा है, यानी कि उसमें जो इम्प्रॉपर अरेंजमेंट है, तो बाहर की जो शेप बनेगी वो भी कैसी बनेगी? इरेगुलर। अगर अंदर का इंटरनल स्ट्रक्चर जो है प्रॉपर शेप से बना हुआ है तो बाहर की शेप भी आपकी कैसी रहेगी? प्रॉपर रहेगी और एक क्रिस्टल शेप आपको मिल पाए। तो चलिए अब बात कर लेते हैं अपने next topic that is polymorphism. अब पॉलीमॉर्फिज्म आप अगर समझ रहे हैं तो वो दो पार्ट्स में डिवाइड है, पॉली और मॉर्फिज्म। पॉली मीन्स क्या होता है? ज़्यादा, एक से ज़्यादा। तो पॉलीमॉर्फिज्म क्या है? एक कंडीशन है जिसके अंदर जो कोई भी एक सॉलिड केमिकल सब्सटेंस हो या फिर कोई भी एक क्रिस्टलाइन मॉलिक्यूल हो, वो एक से ज़्यादा शेप में जब एग्जिस्ट करता है या एक से ज़्यादा फॉर्म में जब एग्जिस्ट करता है तो उसको बोलते हैं पॉलीमॉर्फिज्म। सपोज मेरे पास एक सर्कुलर फॉर्म में क्रिस्टलाइन मौजूद है और वो टेम्परेचर वेरिएट करने पे या फिर टेम्परेचर के चेंज होने पर वो दूसरी शेप में कन्वर्ट हो जाए तो that is known as polymorphism. यानी एक क्रिस्टलाइन सब्सटेंस की वो कंडीशन जब वो एक से ज़्यादा शेप को चेंज कर सकता हो या एक से ज़्यादा फॉर्म में वो एग्जिस्ट कर सकता हो, उस कंडीशन को हम बोलते हैं पॉलीमॉर्फिज्म। पॉलीमॉर्फिज्म बेसिकली दो पार्ट्स में डिवाइड होता है, इनेंशियोट्रॉफिक एंड मोनोट्रॉफिक। अब इनेंशियोट्रॉफिक क्या होता है? बेसिकली इनेंशियो मीन्स होता है आपका रिवर्सिबल प्रोसेस और जो मोनोट्रॉफिक होता है वो होता है इरिवर्सिबल। इनेंशियोट्रॉपिक मतलब समझ लीजिए कि सपोज अगर मैं कोई प्रोडक्ट्स बना रही हूँ, suppose A plus B is equal to C, तो उसमें क्या होगा कि जो आपका रिएजेंट होंगे ए प्लस बी, वो सी प्रोडक्ट बना रहे हैं, तो उसमें सी जो है वो दोबारा से कन्वर्ट होकर ए बना सकता है या बी बना सकता है। ये रिवर्सिबल प्रोसेस होते हैं। तो एक पॉलीमॉर्फ चेंज हो सकता है, दोबारा से रिवर्सिबली चेंज हो सकता है into another by the change of temperature और प्रेशर। ऐसे ही मोनोट्रॉफिक में क्या है कि जब आप किसी भी तरीके का चेंज दे रहे हो या कोई भी टेम्परेचर या प्रेशर चेंज कर रहे हो तो उस पर जो वो मॉलिक्यूल है उसमें कोई भी इरिवर्सिबल चेंज नहीं होगा। यानी A plus B is equal to C, तो सी दोबारा से कन्वर्ट होकर ए बी नहीं बना सकता है, वो इरिवर्सिबल है, बन गया तो बन गया। मोनोट्रॉफिक में क्या हुआ, the change between the two forms is irreversible. अब नेक्स्ट आता है हाइग्रोस्कोपिसिटी। तो हाइग्रोस्कोपिसिटी क्या होता है? Basically substance to absorb moisture from the air. Suppose मैं यहाँ पे एग्जांपल ले लेती हूँ कि मैंने सपोज नमक लिया है और नमक को मैंने खुला ऐसे बर्तन में छोड़ दिया, तो उससे क्या होगा, नमक जो होता है वो नमी खींच लेता है, मॉइस्चर एब्जॉर्ब कर लेता है और क्या हो जाता है, गीला गीला हो जाता है।
तो सपोज़ इन केस मेरे पास एक बर्तन है और मैंने उसमें नमक जो है जो पड़ा हुआ है ऐसे ही खुला मैंने छोड़ दिया उसको, उससे क्या होगा कि इसकी टेंडेंसी होगी कि वो मॉइस्चर को एब्जॉर्ब कर लेगा और एब्जॉर्ब करने के बाद क्या हो जाएगा, ये पूरा गीला हो जाएगा और गीले होने पे क्या होगा, इसका वेट गेन हो जाएगा। तो बेसिकली हम यहाँ क्या समझाना चाह रहे हैं, this is known as hygroscopicity, यानी सब्सटेंस की एबिलिटी कि वो मॉइस्चर को एब्जॉर्ब कर पाए एयर से। ऐसी अगर आप पार्ले जी के बिस्किट का यहाँ पे एग्जांपल लो तो उसमें क्या होगा, पार्ले जी को सपोज आप पैकेट से बाहर निकाल के रख दो तो वो क्या हो जाता है, उसमें नमी नमी सी हो जाती है, वो बहुत सील जाता है। तो वो किस वजह से है, बिकॉज ऑफ द हाइग्रोस्कोपिसिटी। वो क्या कर रहा है, हाइग्रो मीन्स वाटर, वाटर को एब्जॉर्ब करने की जो टेंडेंसी होती है, मॉइस्चर एब्जॉर्ब करने की जो टेंडेंसी होती है, उसको हम बोलते हैं hygroscopicity.
So thank you so much for watching the video. Do like, share, comment and subscribe to our YouTube channel which is NET PHARMA. Thank you so much for watching the video. Thank you.